वेलक्टिकल मंत्रा और मैं हूँ आपका दोस्त गोईन सर्मा आप देख रहे हैं मेरे साथ अलेक्रिकल मंत्रा वो राज का जो हमारा टोपिक रहने वाला दोस्तो वो रहने वाला इंसुलेटर के ऊपर इंसुलेटर की कल्कुलेशन की वीडियो जलसी आपकी डिमांड पर आ डाल दें अपनी रिक्वेर्स तो यह है इंसुलेटर तो इंसुलेटर सबसे पहले हम बात करेंगे इंसुलेटर होता क्या है what the insulator is insulator आप नाम से ही जैसे suggest हो रहा है दोस्तो insulator insulator का means क्या है insulator का means है insulator एक ऐसी property होती है किसी भी material की insulating property होती है किसी भी material की जिससे वो क्या करता है current को अपने अंदर से पास होने नहीं देता तो simple भाषा में अगर आप देखें तो insulator वहे एक वहे material है या material से बना कुछ भी एक device है device तो हम नहीं बोल सकते हैं और insulator एक ऐसा material है एक ऐसे materials का हमने क्या बनाया है एक structure बनाया है जिस structure से हम क्या करते हैं current को flow होने से रोकते हैं माल लेते हैं ये हमारा एक tower है ये देख लेते हैं हमारा इससे आप ज्यादा बैटर समझेंगे इस वीडियो में बने रहें आप अच्छी बाते सीखेंगे और इससे साथ-साथ आप calculations के उपर भी जाएंगे जो कलकी वीडियो होने वाली है दोस्तों उस वीडियो का नंबर ओफ इंसुलेटर की उसको हम कैसे समझेंगे इस वीडियो से आप जानेंगे अगर यह वीडियो आप देखेंगे तो वह कलक वाली वीडियो अच्छी समझ में आगी तो इससे देखते हैं समझते हैं क्या होता है इंसुलेटर तो इंसुलेटर मान लेते हैं यह कोई ट जो high transmission tower है उसके ऊपर लगा दें ऐसा तो होगा नहीं तो ऐसा नहीं होने के लिए हमने बीच में क्या लगाना पड़ता है यह insulator लगाना पड़ता है ताकि जो voltage जो current इस conductor में जा रहा है पास हो रहा है transmission हो रहा है जिसका वो इस tower में नाए तो इस tower में नाएने के लिए क्या ल इंसुलेटर बोलते हैं, ताकी हमारा conductor का जो current है, conductor की जो voltage है, conductor के जो power है, वो हमारी tower में नहीं आए, tower में आजेएगी तो क्या होगा, शोक लगने के chances हैं, हजार होने के chances हैं, fire होने के chances हैं, तो इसलिए हम क्या लगाते हैं, इनसूलेटर लगाते हैं, इतना आप बिलकुल मैंने देशी भाशा में आपको बता दिया है इतना आप बिलकुल समझ गए होगे आप देखते हैं number of types इनके कौन-KGUन से types होते हैं कैसे कैसे यह use होते होगे तो अगर आप हम journally बात करें, तो journally बात करें तो number of 5 types होते हैं लिखने होते हैं five types होते हैं तो अगर आपसे पूछे तो इंसुलेटर जो होते हैं वो कितने types के होते हैं यहां से आप notes भी बना सकते हैं easily अच्छे से आप अगर correlated करेंगे तो अच्छे से आप exam में भी लिख सकते हैं अच्छे से आप viva में भी लिख सकते हैं तो numbers of insulators types of numbers of insulators होते हैं five types के तो यह हो जाता है कि five types के तो होते हैं sir इनको हम कैसे divide करते हैं कि यह पांस तरकार के हैं तो हम voltage के waste पे करते हैं किसके waste पे करते हैं voltage के waste पे करते हैं high voltage और low voltage की case में वो भी हम बात करेंगे पहले देखते हैं 5 टाइप कौन-कौन से हैं तो सबसे पहले आते हैं हमारे pin insulator, suspension insulator और strain insulator, stray insulator और है cycle insulator ये types हैं और ये according to voltage यूज होते हैं क्या according to voltage तो 5 type मैंने कौन-कौन सी बताई pin, suspension, strain, stray and cycle ये हमने बताई 5 types और according to voltage यूज होते हैं हमेशा मान लेते हैं 11 kVA पे कुछ यूज होगा और 33 kVA पे कुछ यूज होगा उससे अबो 66 kVA पे कुछ यूज होगा तो ये था हमारा types of types कितने हैं बारी बारी हम इस वीडियो में एक के बारे में बारी बारी एक वीडियो में बनाऊंगा तो ज्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए हम बारी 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 एक के उपर एक दिन एक के उपर हम discuss करेंगे आपके response के उपर है अगर अच्छा response दे रहे हैं अच्छा वीडियो को share कर रहे हैं तो मैं बनाऊंगा अच्छी वीडियो तो यहाँ पर कितने type होते हैं 5 type हैं हमने यहाँ पर देखे insulator materials insulator के sorry तो मैंने अभी आपको बताए है यह voltage के उपर divide होते हैं तो pin, suspension and strain यहाँ पर लिखा है pin, suspension and strain insulator are used to medium to high voltage तो जो हमारे pin होते हैं suspension types होते हैं strain type insulator होते हैं वो हमारे medium to high voltage यूज होते हैं while the stay cycle insulator are mainly used at low voltage तो इन पाचों में से मैंने यहाँ पर बताया तो last वाले दो जो low voltage पर use होते हैं सबसे high voltage पर यह उससे यह और इससे यह high to low voltage पर हमारे use होते हैं अब आप समझ गया होंगे कि यह अगली slide में क्या कहना चाता है pin, suspension and strain insulator are used medium to high voltage यह क्या है यह एक introduction part है इसका इसका conclusion part इसका calculation part तो बाद में बनाऊंगा मैं कल इसके बारे में एक suspension type insulator के बारे में जो number of disc है उसके बारे में वीडियो अप्लोड करूँगा तो यहाँ पर आप समझ गे pin, suspension and strain type insulator are used for medium to high और जो second and stay होता है वो low voltage पर use होता है ऐसा आप समझ गे होंगे next slide देखते हैं next slide हम एक के बारे में डिसकस करेंगे आज only one के बारे में तो suspension type insulator के बारे में हम देख लेते हैं तो suspension type insulator सबसे पहले तो आप screenshot यहाँ से ले suspension insulator numbers of insulator are connected in series to form a string तो क्या यहाँ पर देखा number of यह क्या बोल रहा है number of insulator तो एक मतलब numbers of एक से ज़्यादा एक, दो, तीन, चार, पाँच जितने भी required होती है वो required बताऊंगा calculations के उपर होती हम एक लगाना है दो लगाना, तीन लगाना, चार लगाना है उसके वो हमारी voltage के उपर depend करता है calculation भी मैं आपको बताऊंगा तो suspension insulator होते है वो होते है series में लगे होते है क्या लगे होते है insulator जैसे एक लगा, दो लगा और तीन लगा मालने हैं यहाँ पर हम तीन लगाए हमने तो इस पूरे structure को क्या बोलते है इसको बोलते है string आप अच्छे से समझेंगे इस एक insulator को क्या बोलते है मालने हामने तीन लगाई तो एक को बोलते है disc और इस पूरे structure को क्या बोलते है string बोलते है अभी आप diagram से अच्छे से समझेंगे diagram देख लेते है यह है diagram क्या है यह diagram अगर आप देखिए तो suspension type insulator का diagram है तो अगर आप देखें यहाँ पर यहाँ पर number of insulator लगें देखो उपर एक लगा है उसके बाद एक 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 करके ऐसे ऐसे joint किये हुए है ऐसे ऐसे joint किये हुए है ना ऐसे joint करता है वो ऐसे बना के ऐसे यह आपने देखा होगा और फिर ऐसे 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 joint किया है उसने तो एक एक इस वाले को एक को क्या बोलते हैं डिस्क बोलते हैं क्या बोलते हैं और इस पूरे structure को क्या बोलते हैं string बोलते हैं क्या इस पूरे वाले structure को क्या बोलेंगे string बोलेंगे और एक जो insulator लगा उसको disc बोलेंगे तो number of series में जब लगे हो ना डिस्क या इंसुलेटर लगे हो उसको बोलेंगे suspension टाइप यानि कि यह suspend होता है यहाँ पर यहाँ पर क्या होता है इसमें flexible लाने के लिए expand होता है और यह एक string type होता है string type समझगे आप string type कैसा है कि series में बना होता है इसके advantage अब क्या होगी sorry इसके advantage क्या है ऐसे हमने 123 मान लेते हैं एक disc इसमें से खराब होगी उपर ले वाली disc खराब होगी तो इसकी advantage यही है कि उपर वाली को हम change कर सकते है मान लेते हैं pin type insulator था उसमें एक ही लगा होता है एक ही अगर मैं बात करूँ जो हमारा suspension insulator होता है suspension insulator होता है जो हमारा suspension insulator लगता है phase voltage पर तो आप हमेशे याद रखेंगे phase voltage पर हमारा suspension insulator लगता है phase voltage पर और phase voltage पर जो हमारी एक disc होती है यह number of disc यहाँ पर लगी है इनमें से एक disc होती है वो 11 kv पे design होती है, कितने kv पे design होती है, 11 kv पे ये दो बात आप याद रखेंगे कल की वीडियो के लिए, ताकि आप अच्छा समझगे ये था आज का वीडियो, मैंने इसमें basic overview आपको दिया है अगर वीडियो अच्छी लगे, तो इसको share करें और इस वीडियो का जो second part है, हम ये calculate करेंगे मान लेते हैं, इस star से 11 kv, 11 kv मान लेते हैं गई है 11 kv नहीं गई होगी, इससे हम देख रहे हैं, 11 kv इसलिए नहीं गई होगी क्योंकि यहाँ पर number of disk ज्यादा है, मान लेते हैं, यहाँ पर कितनी kv गई होगी 440 kv के लिए हमें ये design कर रहा है, क्या, 440 kv के लिए हमें ये design कर रहा है तो ये निकालेंगे, हम कितने number of insulator लगाएं, ये निकालेंगे कल की वीडियो में तो ये था आज का वीडियो, प्लीज, subscribe my channel for more update, thank you